नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका Vindhyatimes में। हम रोज की तरह आज भी हाजिर हुए हैं मौसम की ताज़ा जानकारियों के साथ। हम आपको बता दें कि Madhya Pradesh में बीते एक सप्ताह से लगातार बारिश का दौर जारी है। लगातार हो रही बारिश के कारण प्रदेश भर के नदी नाले उफान पर हैं, तो कई जगहों पर जल भराव के कारण लोगों को रेस्क्यू करना पड़ा है। मौसम विभाग की माने तो अभी बारिश से राहत मिलती नजर नहीं आ रही है। मौसम विभाग की तरफ से गुरुवार को भोपाल, जबलपुर समेत 18 जिलों में तेज बारिश का अलर्ट जारी किया गया है। मौसम विभाग ने बारिश को लेकर बड़वानी, अलीराजपुर, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी, दतिया, श्योपुर कला, अनूपपुर, शहडोल, उमरिया, कटनी, जबलपुर, निवाड़ी जिलों में ऑरेंज अलर्ट जारी किया है। वहीं विदिशा, रायसेन, सीहोर, नर्मदापुरम, बैतूल, झाबुआ, धार, नीमच, ग्वालियर, मुरैना, सीधी, सतना, डिंडोरी, छिंदवाड़ा, सिवनी, मंडला, बालाघाट, पन्ना, दमोह, सागर, टीकमगढ़ और मैहर में भारी बारिश को लेकर येलो अलर्ट जारी किया गया है। लगातार हो रही बारिश के कारण सागर, टीकमगढ़, बीना में बाढ़ के हालात बन गए हैं। बुधवार को सागर में पगरा डैम के 11 में से 5 गेट खोलकर पानी छोड़ा गया। बीना के बिलधब में लोगों को घरों की छतों से रेस्क्यू करना पड़ा। दतिया के सनकुआ धाम में युवक सिंध नदी में बह गए, तो वहीं निवाड़ी जिले में टापू पर फंसे युवक को रात में रेस्क्यू करना पड़ा। टीकमगढ़ और कटनी जिले में भी बाढ़ जैसे हालात नजर आ रहे हैं। यहाँ जगह जगह पर जल भराव देखने को मिल रहा है। कटनी जिले में बारिश का कहर जारी है। 2 दिन से हुई मूसलाधार बारिश से जिले में ढीमरखेड़ा और बहोरी बंद तहसील में बाढ़ के हालात बन गए। ढीमरखेड़ा के थिर्री और सिमरिया गांव जलमग्न हो गए, घर पानी में डूब गए और गांव टापू में तब्दील हो गए। जलभराव के कारण लोग घर की छत में डेरा जमाए हुए हैं। बहुत बहुत धन्यवाद।